हेलो एवरिवेंग दिस इस दीपिका वेलकम बैक आई होब कि आप सभी बहुत अच्छे होगे आज हम डिसकस करेंगे जेयस मिल के पॉलिटिकल थौट का एक कॉंसेप्ट जो है जेयस मिल के जो व्यूज है लिबर्टी में तो लिबर्टी को लेकर जेयस मिल क्या कहते हैं जे कि पहले जेयस मिल का जो यूटिलिटेरिन थियूरी पे जो मॉडिफिकेशन था उसे हम डिटेल में समझ चुके हैं तो अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद है तो प्लीज प्लासफर हैं एकनोमिस्ट हैं और वो मेंबर ओफ पार्लियमेंट भी रहे हैं इस्ट इंडिया कंपनी में काम किया है तो लिबरल क्लासिकल एकनोमिस्ट थे और उन्होंने इंडिवीज्वर राइट्स जैसे कि लिबर्टी फ्रीडम ओफ स्पीच और एक्सप्रेशन को प हैं अल्रजी जो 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 मिल है इनके कुछ इंपोर्टेंट वर्क हैं जो बहुत ही पॉपुलर है बुक जैसे की प्रिंसिपल्स ऐफ बॉलिटिकल एक्कोनोमी देन यूटी लिटिरिनिविजम और लीबर्टी एंद सब्जिक्शन वर्मन यह इनकी घुछ इंप बहुत जादा प्रभावित थे क्योंकि जेम्समेल खुद ही एक बिलिटिश हिस्टोरियन, एक अनॉमिस्ट और फिलॉसफर थे तो जो पहली एजुकेशन मिलती है जेयस मिल को वह अपने फादर जेम्समेल मिल के थू मिलती है दिन नेक्स्ट जो जेयस मिल की लौव ऑफ ला हैरियर टेलर का बहुत जादा प्रभाव है तो कॉंट्रिबिशन और पॉलिटिकल फिलोसोफी में जे एस में यूटिली टेरिनिजम थियोरी पे अपना कॉंट्रिबिशन दिया रेप्रेजेंटेटिव डेमोग्रेसी पे इंडिवीज्वर लिबर्टी एंड स्टेटस ओफ मिल पर इन्होंने अपने थाउटि दिये तो यह इनका मेजर कॉंट्रिबुशन है और ब्रीफ इंट्रोडैक्णिवी हो गया है एक्रेस् अपनी बुक्व ऑन लिबर्टी पर तो दोन लिबर्टी इनकी जो बुक है वो हमें एक डिस्कृटिव conception देती है जो JS Mil के आईडिया है लिबर्ती का उस पे तो जैनरली जो लिबरलिजम में JS Mil के टाइम तक दो ट्रडिशन बहुत जादा पॉपुलर थे आपको पता है कि JS Mil लिबरल थींकर थे तो लिबरलिजम में दो तरीके के ट्रडिशन पॉपुलर थे एक ट्रडिशन था जो कि john lock तो john lock ने जैसे राइट ओफ liberty life and property की बात करी है अपने political thought पे लुष एक tradition था जो natural rights को support करता था एक दूसरा tradition था जो utility को support करता था ये दोनों ही tradition किसके अंडर में थे liberalism में popular थे आब जो जो जैयस मिले इनका एक third contribution यहाँ पर जो किसमें जादा जो ट्रडिशन ओफ लिबर्टी लिबर्टी पे जादा फोकस करेंगे तो यह आपको एक तभी जैसमेल के बारे में एक बहुत ही जादा पॉपुलर है एक जो स्टेट्में जो जैसमेल के लिए यूज की जाती है कुछ मैंने यहां पे यह ना हैंड रिटन नोट्स कियें ताकि आपको एजी समझ पे आजाए तो थोड़ा सा हम समझते हैं तो जैसमेल के बारे में कहा जाता है कि if anyone is liberal then it is mill तो अगर कोई liberal रहा है तो वो जैसमेल रहे है क्यों ऐसा कहा जाता है क्योंकि Liberty पर अगर किसी ने पहली बार elaborate view दिया है किसी ने बहुत ही systematic तरीके से explain किया है Liberty कि को पहली बार तो वो थे जैसमेल और for this reason J.S. Mill को कहा जाता है कि if anyone is liberal it is mill ये कहा जाता है क्योंकि इसके पहले जो जो जॉन लॉक थे वो ट्रडिशन ओफ human rights के वारे में जसमें rights of life, liberty and property बात की है Bentham ने tradition of utility में utility की बात की है कि utility की basis पे सारी चीज़े चलती है तो अब J.S. Mill आते हैं तो J.S. Mill एक तीसरा tradition established करते हैं जसमें वो liberty को utility के उपर रखते हैं rights के उपर रखते हैं तो liberty पर elaborate view दिया है J.S. Mill ने and for this reason he is known as if anyone is liberal it is mill तो अब J.S. Mill के liberty के हम कुछ views देखते हैं detail में getting it तो यतना basic introduction समझ में आगे आपको तो it was J.S. Mill जो liberty को center stage में लाते हैं liberalism के इसके पहले क्या center stage में था utility, rights, right तो liberty is important not only for individual but society Mill कहते हैं कि जो liberty है वो सिर्फ individual के लिए ही important नहीं है बट society के लिए भी important है इंडिवीजवल के लिए क्यों important है इंडिवीजवल के इसलिए important है ताकि जो इंडिवीजवल का development है personality का वो तभी possible है जब इंडिवीजवल को liberty दी जाएगी Getting it, liberty का basic concept है अगर basic, अगर discuss किया जाए कि liberty से क्या मतलब है तो liberty से मतलब है ऐसी condition जहां पर state का interference नहीं है इंडिवीजवल की life में So no restraint, right, कोई restrictions नहीं है इंडिवीजवल की life में तो ऐसी condition इंडिवीजवल के लिए इसलिए important है क्योंकि इंडिवीजवल को अगर अपनी personality का full potential develop करना है तो उसे liberty चाहिए, ऐसी condition state को available करानी पड़ेगी जहां state interfere नहीं करेगा Getting it, तो यह important thing है Next है, कि यह society या state के लिए भी क्यों important है simultaneously तो JSML कहते हैं कि अगर कोई भी state जिस तरीके से individual या human being restriction लगाए जाने पर अपनी potential का development नहीं करेगा उसी तरीके से अगर कोई state अपनी individual पर restrictions लगाता है इसे उन्होंने कहा है कि no state becomes great by doffing its own people यह statement है, JSML का बहुत important है, पूँचा जाता है exam में तो JSML इस statement की through जो liberty की importance है वो explain करते हैं तो basically liberty is precondition for the development Liberty is the precondition for the pleasure आप pleasure का तभी enjoy कर पाओगे जब आपको liberty available होगी human being अपनी personality का development तभी कर पाएगा जब liberty available होगी अगर state इस liberty या freedom को deny करता है अपने people का इट means that कि state अपने people को opportunity ही नहीं दे रहा है develop करने की, अपनी personality develop करने की और अगर इस तरीके से state क्या कर रहा है, खुदी को harm कर रहा है by denying the freedom, this is the explanation of this statement कि जो liberty है, this is the precondition for the development और अगर state opportunity नहीं दे रहा है, freedom नहीं दे रहा है liberty नहीं दे रहा है individual को, तो individual को opportunity नहीं मिलेगी for the development of their personality, तो state अपना काम नहीं कर रहा है तो कुछ examples अगर लें, जैसे कि USA का example लिया जाता है कि वहाँ पर liberty दी गई और USSR in China, जो socialist countries थे, वहाँ पर liberty को state deny करता है तो कहीं न कहीं जो state है, वो liberty को curtail करता है, जैसे चाइना में तो China economically तो rich है, बट चाइना को हम great nation नहीं कह सकते हैं जैस मिल कहते हैं, क्यों कि जो चाइना है, वो basic liberty अपने लोगों को नहीं दे रहा है तो चाइना की condition कैसे है, जैसे की golden cage आप economically rich हैं, लेकिन freedom नहीं है लोगों के पास, तो आप एक सोने की पिंचुडे में जैसे आप हैं तो इसे expert नाम देते हैं pressure cooker syndrome, जो कभी भी मतलब कभी इस पे विसफोर्ट हो सकता है pressure cooker syndrome मतलब चाइना में लोगों को liberty नहीं दी गई है तो यह अंदर ही अंदर जब liberty को suppress करोगे, तो अंदर ही अंदर लोगों में गुसा रहेगा, dissatisfaction रहेगा और किसी भी दिन यह एकदम bum की तरह food सकता है तो state के लिए liberty कितनी important है, जैस में लिए explain करते हैं यहाँ पर तो next question यह आता है कि भाई, कितनी liberty देनी चाहिए liberty को क्या कोई दायरा होगा ना कि कितनी liberty, मतलब zero restrictions लगा दिये जाएं क्या जो classical liberalism में होता है, कि no restriction मतलब कोई भी condition क्यों नहों, state interfere नहीं करेगा, individuals के life में तो जैस मिल से पूँचा जाता है कि भाई, मिल महोदै यह बताइए कि liberty, कितनी liberty दी जाए state के दौरे individuals को, so how much liberty state should give to its people, next question यह आता है, तो जैस मिल महोदै इसको justify करने के लिए, explain करने के लिए एक harm principle देते हैं, अब यह harm principle क्या है, harm principle जैस मिल के दौरा दिया गया, जिसमें human actions को दो category में divide किया गया, पहली category थी self regarding actions, second category है other regarding action, तो जैस मिल महोदै कहते हैं, कि भाई अगर पूँच रहे हो आप कि कितनी liberty देनी चाहिए, तो रुको मैं बताता हूँ, तो human actions दो तरीके के होते हैं, एक self regarding actions, तो state को क्या करना है, self regarding actions में कोई interfere नहीं करना है, और यहाँ पर state को absolute liberty देना है, as far as self regarding action is concerned, अभी मैं थोड़ा से explain करूँगी self regarding and other regarding को, थोड़ा सा भी js mil का view समझ लेते हैं याँ पर, next js mil कहते हैं, रही बात other regarding function की, तो state can limit in this category, तो यहाँ पर state थोड़ा बहुत restrictions लगा सकता है, जो other regarding actions है, क्यों? क्योंकि other regarding actions हो सकता है, individual के action, other people को harm करें, देखो self regarding actions यह है कि, जैसे आप किसी और को harm नहीं कर रहे हो, ऐसे actions ले रहे हो, जिससे कोई और प्रभावित नहीं हो रहा है, जैसे for example, आपको मीठा खाना है, आप मीठा खा रहे हो, ठीक है, other regarding actions for example, कि आप पटाखे फोड रहे हो, किसी का जाके घर जल गया तो, तो self regarding actions जैसे किसी और को नुकसान नहीं होगा, तो ऐसे case में state को बिलकुल भी interfere नहीं करना, obsolete liberty देना है, other regarding actions इसमें वो actions आमिल है, जिसमें हो सकता है कि दूसरों को थोड़ा बहुत harm हो जाए, तो मिल कह करते हैं कि ऐसे case में क्या कर सकते है, state interfere कर सकता है, जिससे कि जो individual है, उसकी liberty को reduce करे, और दूसरे individual को harm नहीं हो पाए, दूसरे आदमी को नुकसान नहीं हो पाए, तो यहाँ पर interfere हम कर सकते हैं, और individual की liberty को हम minimize, reduce कर सकते हैं, limit कर सकते हैं, अब इसी को लेकर सबसे ज़्याद का, और J.S.Mill को कहा जाएगा कि यह क्या बात हुई है, तो unscientific division आप कर रहे हो, ओके, अभी हम इसका criticism देखेंगे detail में, don't worry, तो J.S.Mill के हमने इस cat, जो इन्होंने categorization किया है, human actions का self-regarding and other regarding actions में, तो harm principle, तो individuals should have the freedom to pursue their own happiness as long as they do not harm others, यह harm principle हो गया, कि individuals को liberty है, freedom है, अपनी happiness अचीव करने की, जब तक वो दूसरों को नुकसान नहीं पहुचा रहा है, और role of government तब आता है, liberty को reduce करने में, या limitations लगाने में, जब individuals दूसरे लोगों को harm पहुचा रहा हो, नुकसान पहुचा रहा हो, तब state interfere कर सकता है, तो यह हो गया है अपका harm principle, जो self-regarding और other regarding actions के आधार पर based है, getting it, तो I hope you got the idea कि harm principle क्या है, और self-regarding other regarding actions क्या है, और state कब interfere कर सकता है, according to JS mil, तो अब यहां पर inconsistency इसी देखने को मिलती है, JS mil के विचारों पर, so on the one hand, जो JS mil है, वो कह रहे हैं कि absolute freedom देनी चाहिए, बट दूसरी तरफ कुछ problems recognize करते हैं, because of the absolute freedom, क्योंकि absolute freedom दे दोगे, तो दूसरे जो individuals हैं, उनको नुकसान पहुचने की possibility है, दूसरों को harm पहुचने की possibility है, तो वहां पर state interfere करेगा, तो आखिर कर मिल महोदे कहना क्या चाहते हैं, आप freedom देना चाहते हो या नहीं देना चाहते हो, यह यह आता है, और इसी की वज़े से जो बारकर है, वो एक scholar है, Ernest Barker, जो JS mil को कहेंगे, वो खोखली liberty दे रहे हैं, तो जो JS mil है, उन्होंने state intervention की जरूरत को realize किया है और जब state intervention की जरूरत है, तो फिर absolute liberty कैसे हो पाएगी भाई, तो इस तरीके से आप देखेंगे, कि यह inconsistency क्यों है, तो हम पहले JS mil को थोड़ा, जो Ernest Barker है, इनके view को थोड़ा सा समझ लेते हैं यहाँ पर, कि जो Ernest Barker है, वो JS mil पे allegation लगाते हैं, और JS mil को कहते हैं कि, जो JS mil है, he is a prophet of empathy liberty, मतलब खोखली liberty है इनकी, कहीं कह रहे हैं, restrictions लगा रहे हैं, कहीं कुछ कह रहे हैं, तो जो Barker है, he is the supporter of the positive liberty, जैसे आपको पता है कि liberty को दो कैटेगरी में बाटा जाता है, एक negative liberty, एक positive liberty, negative liberty में क्या होता है, स्टेट का कोई interventions required नहीं होता है, या allowed नहीं होता है, absolute freedom, जबकि positive liberty में कुछ restrictions जरूरी होते हैं, स्टेट का intervention जरूरी माना जाता है, ताकि स्टेट वो condition अब label करा सके, जिसमें हर एक individual अपनी personality, अपनी capacity को बिल्ड कर पाए, ये अंतर है positive liberty and negative liberty में, तो जो earnest barker है, ये एक positive liberal है, और जो earnest barker है, वो JS mil को consider करते हैं, negative liberal, तो इस तरीके से earnest barker कहते हैं, कि जो negative liberty है, हम इसे defend कर ही नहीं सकते किसी भी condition पे, और इस तरीके से जो JS mil बात कर रहे हैं, वो negative liberty की बात कर रहे हैं, और negative liberty का मतलब होता है, no liberty, एक तरीके से वहाँ पर liberty आप कैसे दे पाओगे लोगों को सो बारकर बैसिकली कह रहे हैं कि जो मिल है वो अपने जो concept of liberty है उसको डिफेंड नहीं कर पाते हैं जो जो जेयस मिल है जब self-regarding actions की बात करते हैं और other regarding actions की बात करते हैं तो जो other regarding actions में जेयस मिल ने state को allow कर दिया है कि वो interfere कर सकते हैं harm principle के तहत पर तो यहाँ पर वो large scope दे रहे हैं state को Getting it तो इस तरीके से आप कह सकते हो कि जो arbitrary classification है human actions का ही इसे unscientific actions classification भी कहते हैं और इस तरीके से कहा जाता है कि जो मिल है वो खोखली liberty के समर्थक है तो यहाँ पर अगर बात की जाए एक और हाँ तो मैं फिर से यहाँ से explain करना चाहूंगे इस चीज को जो यह liberty वाली बात है तो जो JS मिल के विचारों में हमें inconsistency देखने को मिलती है तो reason is this देखो हम यह deny तो नहीं कर सकते हैं जो earnest बार करे रहे हैं उन्होंने इतना बड़ा allegation लगाया criticize कर रहे हैं खोखली समर्थ खोखली जो स्वतंत्रत है उसके समर्थक कह रहे है empathy जो liberty है उसका लेकिन जब आप इसे conclude करोगे न तो आप इतना negative या extreme वे पर conclude नहीं करोगे आप कोगे दो कि there is an inconsistency in the J.S. Mill view regarding to liberty क्योंकि जो J.S. Mill है वो कहीं ने कहीं cross road पे खड़े हैं जो आपका classical liberalism है and modern liberalism modern liberalism जहां पर positive liberty का concept आता है और classical liberalism जो negative liberty को support करता है तो J.S. Mill उस cross road पे खड़े हैं जहां पर classical liberalism खतम होने को था और modern liberalism शुरू होने को था मतलब ना तो modern liberalism शुरू हुआ था completely और ना ही classical liberalism खतम हुआ था तो यह cross road पे खड़े हैं और जसकी वज़े से J.S. Mill के विचारों में आपको inconsistency देखने को मिलती है बट J.S. Mill जो है वो पहले ऐसे scholar है political thinker है जिन्होंने priority दी थी liberty को जिन्होंने liberty को priority दी थी liberty को priority दी over the utility इसके पहले Bentham आप देख सकते हो जोन लॉक देख सकते हो जिन्होंने liberty पे इतना खुल कर बात नहीं करी है तो J.S. Mill है उन्होंने liberty को priority दी है over utility दूसरा J.S. Mill कहते हैं कि जो liberty है this is the precondition for the pleasure और इसके बाद जो liberty है वो individual and society दोनों के लिए ही important है तो इस तरीके से हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि जो J.S. Mill ने liberty का concept दिया था वो एकदम ही बिकार है unscientific है ये इनका huge contribution था western political thought में इस तरीके से आप एक balance conclusion लिख सकते हैं getting it? तो I hope कि जो J.S. Mill का concept है वो आपको समझ में आ गया होगा कि जो liberty के बारे में क्या concept है तो liberty के बारे में इनका harm principle ज़रूर याद रखना self regarding and other regarding वाला और इस तरीके से इनके ये जो एक दो statement है ना उसे थोड़ा सा ज़रूर mention करना और जो classical liberalism का जो traditions थे क्योंकि already उस time situation क्या थी हमें ये भी explain करना होगा तो ये भी explain करना getting it ये दो tradition mention करना इससे क्या होगा आपका answer एक holistic answer हो जाएगा कि जिसमें आपने complete coverage किया है सभी dimension को cover किया है तो I hope कि आज का discussion आपको beneficial रहा होगा आपको आपका जो ये concept हो किलियर किया होगा thank you so much guys once again I would like to request please like share and subscribe my channel if you found my content वर्थफुल see you in the next video bye bye take care